धार जिले के नालछा क्षेत्र की एक महिला अपने परिजनों के साथ पुलिस अधीक्षक आदित्य प्रताप सिंह को ज्ञापन देने पहुंची। महिला राधाबाई और उसके परिजनों ने ज्ञापन सौंपते हुए अपनी पीड़ा सुनाई और न्याय दिलाने की मांग की। इस दौरान उन्होंने बताया कि उसके पूर्वज वर्षों से और पिछले आठ वर्षों से पीड़ित राधाबाई नायक भी इस भूमि पर खेती करते आ रहे हैं, लेकिन उस पर जमीन पर अवैध कब्जे की नीयत से आए दिन पीड़िता और उसके परिवार पर हमला और गुंडों द्वारा धमकाने का कार्य किया जा रहा है। ज्ञापन में बताया गया कि 4 मई 2021 को भी जब वे लोग अपने खेत पर काम कर रहे थे, तब राकेश नायक और सुरेश नायक नामक दो व्यक्ति आए और राधाबाई नायक को गलत नजरों से देखते हुए अश्लील हरकत करने लगे और जब विरोध किया तो हमला कर दिया, जिससे राधाबाई के पति मधुसूदन और देवर पंकज को गंभीर चोट आई।
सर मामला ये है, चार मई की घटना है। चार मई को राधाबाई पुलिस थाना नालछा में गई थी रिपोर्ट लिखवाने, पर इनकी कोई सुनवाई नहीं करी, इनको बाहर भगा दिया गया। किसी प्रकार की कोई एफआईआर नहीं लिखी गई है। सामने जो बड़ा अधिकारी बताता अपने आप को, वो किसी प्रकार से कार्रवाई होने देता ही नहीं है। इनके किसी प्रकार की कोई एफआईआर लिखी नहीं जाती है। वो बड़ा अधिकारी है।
कौन अधिकारी?
राकेश नायक। इसके पीछे कारण ये है सर, ये मेरी भाभी है राधा नायक, ये वहाँ पे अपने कृषि कार्य कर रही थी, तभी राकेश नायक और सुरेश नायक आए और अश्लील निगाह से अश्लील निगाह से देखा और अश्लील हरकतें करी। बीच बचाव में इनके हस्बैंड मधुसूदन नायक आए और इन्होंने और इनके देवर दोनों आए, दोनों को चोट लगी। जब एफआईआर लिखाने गए तो इनको थाने से बाहर भगा दिया गया, राधा बाई को थाने से बाहर भगा दिया गया। और अब ऐसी स्थिति सर, इनसे ज़मीन छीन ली गई है। जो टुकड़ा था शासकीय भूमि का टुकड़ा था, जिसको पूर्वजों के समय से बोते आ रहे हैं, उस टुकड़े को छीन लिया गया है। अब इनके इनकी आर्थिक स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब है।
बहरहाल अब देखना होगा कि पीड़िता और उसके परिवार को न्याय मिलता है या इसी तरह दर दर ठोकरे खाने को मजबूर रहेंगे। खबर मध्यप्रदेश के लिए धार से ब्यूरो रिपोर्ट।